Hello my dear students, so काफ़ी दिन बाद आज आप लोगों से फिर से मुलाकात हो रही है। I hope you guys are doing well. Okay, so, uh, फ़िलहाल आज का वीडियो भी हम ntpcexam पे ही लेके आए हैं। हम प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन में देखे, हमको कहीं जगह पे मिला ये क्वेश्चन, सो हम आज आप लोगों के लिए उसका कॉन्सेप्ट लेके आए हैं। एंड, uh, कॉन्सेप्ट है आप लोगों का direction में anglerotation कैसे होता है। ओके, लिहाजा ये क्वेश्चन एक ही मार्क का रहता है, बट, uh, जबकि अगर थोड़ा बहुत कॉन्सेप्ट आप लोगों का इधर उधर हो जाए तो वो एक मार्क भी आप लोगों का मतलब लॉस होने के चांसेस रहते हैं। सो क्यों ना इसका कॉन्सेप्ट सही किया जाए। अगर ये बैंकिंग एग्जाम में रहे तो भी आप लोगों को प्रॉब्लम नहीं होगी, अगर एसएससी रेलवे किसी में भी रहता है तो भी जैसे आप लोगों को इसमें प्रॉब्लम कोई अराइज ना हो, ठीक है। सो anglerotation होता क्या है, देखो आप लोगों को बेसिक कॉन्सेप्ट अच्छे से पता है direction का। ओके, आज का क्लास आप लोगों का direction पे है। ओके, बट स्पेशली हम इसका anglerotation आज आप लोगों को करवाएँगे, ठीक है। सो, आप लोगों को ये पता है, ये आप लोगों का क्या होता है, बेसिक direction होता है, ठीक है। ये आप लोगों का basic direction. Now this is north and this is south and this is east and this is west. Okay, अब ये सबको पता है। अब आप लोग बोलोगे मैम ये क्या बता रही है, तो हम लोग को पता ही है। अब इस बेसिक direction में भी आप लोगों को लेफ्ट राइट अच्छे से पता है। जैसे कि हमेशा याद रखो, जो बंदा नॉर्थ को फेस करता है उसका लेफ्ट राइट आपके हिसाब से होता है, मतलब आपका दाहिना हाथ उस बंदे का राइट साइड, आपका बायां हाथ उस बंदे का लेफ्ट साइड, ठीक है। अब वही बंदा जब 90 डिग्री घूम गया है, यहाँ पे 90 डिग्री यहाँ पे घूम गया है, तो जाहिर सा बात है ये उसके लिए राइट होगा, ये उसके लिए लेफ्ट होगा। यही वाला तो पेयरिंग घूमेगा ना, क्योंकि वही पर्सन है जो 90 डिग्री 90 डिग्री में घूम रहा है। तो ये जो लेफ्ट राइट का कॉन्सेप्ट है ये भी उसी तरह से ही घूमेगा। Now this is left and right, now this is left and this is right. तो इसका मतलब आप यहाँ पे क्लियर हो गए। अब देखो, अगर हम यहाँ पे एक direction निकालते हैं जो होता है नॉर्थ ईस्ट का, सो अब यही बंदा है जो 45 डिग्री घूम रहा है, तो जाहिर सा बात है इस बंदे के लिए भी ये वाला हो जाएगा, सॉरी ये वाला left and this one will be right as per you know, ठीक है। अब अगर हम यहाँ पे पूछते हैं एक बंदा जो है वो नॉर्थ को 5 किलोमीटर गया है, फिर वो वहाँ से राइट टर्न लिया है। अब राइट टर्न का मतलब क्या है, जब एंगल मेंशन नहीं होता है देन राइट टर्न का मतलब होता है सिंपली 90 डिग्री राइट टर्न, यही आप लोग करते हो। अब वो राइट टर्न लेके 3 किलोमीटर गया है, नाउ दिस इज 3 किलोमीटर। फिर वहाँ से वो क्या किया हुआ है, लेफ्ट टर्न लिया हुआ है। अब देखो, अब ये बंदे का चेहरा कहाँ पे है, ईस्ट में है। ईस्ट बंदे का लेफ्ट टर्न मतलब अपवर्ड, इसका मतलब वो लेफ्ट टर्न मतलब वो फिर से नॉर्थ में गया है, ठीक है, एंड जाके वो फिर से 3 किलोमीटर गया है।
Okay, so diagram will be something like that. तो इसका मतलब आप यहाँ पे समझ गए, जब आपको कोई एंगल मेंशन नहीं होता है तो आप डिफॉल्ट रोटेशन जो होता है वो 90 डिग्री का करवाते हो। ओके, बट एग्जाम में कई कबार क्वेश्चन ऐसे भी आते हैं जहाँ पे आपको क्या गिवन होता है कि वो पर्टिकुलरली किस डिग्री पे रोटेट किया है, ठीक है। सो उस काइंड के क्वेश्चंस हम आपको आज करवाएँगे। ओके, पर एनटीपीसी के करा रहे हैं तो वैसे ही हल्का फुल्का कराएँगे जैसे वन मार्क आप एग्जाम में क्रैक कर सको, ठीक है। So moving to the question, चलो क्वेश्चन पे पहले चलते हैं। ओके, सो पहले जान लेते हैं anglerotation होता कैसे है। देखो अभी हम पूरा प्रैक्टिकली समझा देते हैं। नाउ हम कैमरे की तरफ आपकी तरफ फेस करके खड़े हैं, ठीक है। सो जाहिर सा बात है अगर हमको राइट घूमने के लिए बोला जाएगा सो हम अपने राइट हैंड की तरफ ही घूमेंगे। Now this is my right, okay. तो अगर हमको बोला जाता है 45 डिग्री राइट टर्न लेने के लिए, सो हमारा राइट टर्न क्या होगा इस direction में, क्योंकि ये हमारा राइट हैंड है, ठीक है, तो इसी direction में राइट टर्न होगा। ओके, अब आप लोग याद रखो हमेशा टर्निंग कहाँ से होता है, जहाँ से उस पर्सन का फेस का direction होता है, ठीक है। वो बंदा जिस दिशा में देखा हुआ रहता है वहीं से वो टर्न लेता है। अगर हमको पूछा जाएगा कि हम राइट टर्न ले, सो हम क्या करते हैं, अपना चेहरा लेके राइट घूमते हैं। Now this is my 90 degree right turn, clear हो? ओके, अब यहाँ से हमको लेफ्ट टर्न लेने के लिए बोला जाएगा तो हमारा चेहरा यहाँ है तो हम फिर से लेफ्ट घूमे। नाउ यहाँ से हमारा ये हुआ 90 डिग्री लेफ्ट टर्न। अब यहाँ से 45 डिग्री राइट टर्न, मतलब देखो चेहरा ये है, इसका मतलब ये मेरा बेस लाइन है, ठीक है, ये वाला जो है ये मेरा बेस लाइन है। अब यहाँ से 45 डिग्री मतलब now this is my 45 degree right turn, clear हो? पूरा प्रैक्टिकली समझा दिए, ठीक है। अब इसी को आपको इंप्लीमेंट करना है कैसे, देखो अगर हम आपको बोलेंगे एक बंदा नॉर्थ को खड़ा है तो जाहिर सा बात है अगर पर्सन नॉर्थ फेस किया है तो इसका मतलब उसका आँखों का बेस कहाँ है, ये है उसका आँखों का बेस, ये उसका बेस direction है, ठीक है। अब आपको बोलेगा, सॉरी बंदा ईस्ट को फेस किया है, सॉरी ओके नॉर्थ गलती से निकल गया, बंदा ईस्ट को फेस किया है, इसका मतलब उसके आँखों का direction ये है, ठीक है। वहाँ से आपको बोला जाएगा कि वो 45 डिग्री में राइट टर्न लिया है। ध्यान से समझना, अगर आपको बोलता है कि बंदा ईस्ट से राइट टर्न ले रहा है, ओनली राइट टर्न, ईस्ट से वो राइट टर्न ले रहा है, व्हाट डज इट मीन, वो 90 डिग्री राइट टर्न ले रहा है। तो आप क्या करते हो, अपने चेहरे से उसको 90 डिग्री नीचे, ये हो गया उसका 90 डिग्री राइट टर्न। याद रखो 90 डिग्री राइट टर्न ये अंदर वाला नहीं होता है, ये होता है उसका 90 डिग्री का राइट टर्न। बच्चे यही गलती सबसे ज्यादा करते हैं, ठीक है। उसका ये अंदर वाला 90 डिग्री राइट टर्न नहीं होता है, उसका चेहरा कहाँ है, उसका चेहरा इधर की तरफ है, तो वो यहाँ से घूम रहा है और ये उसका 90 डिग्री राइट टर्न है।
ओके, तो 45 डिग्री राइट टर्न का मतलब क्या है, इससे कम ही घूमेगा वो, हाँ या ना, इससे कम ही वो घूमेगा। तो इससे कम घूमना क्या होता है, इससे कम घूमना होता है ये, ये चेहरे से ये वाला direction होता है 45 डिग्री राइट टर्न। याद रखो यहां से मत ले आना, क्योंकि आप अपने चेहरे के direction में घूमते हो तो उसका चेहरा कहाँ है, उसका चेहरा, चेहरा ईस्ट की तरफ देख रहा था, तो उसका 45 डिग्री राइट टर्न क्या होगा, चेहरे से राइट टर्न लाएगा वो 45 डिग्री का। क्लियर हुए, समझ आया? अब आपको बोलेगा कि सपोज बंदा क्या किया है, नॉर्थ को फेस किया है, okay, a person is a facing towards north. तो फेसिंग टुवर्ड्स नॉर्थ मतलब आंखों का direction. अब आंखों के direction से ये उसका बेस लाइन हो गया, ठीक है। वो क्या किया है, 135 डिग्री लेफ्ट टर्न लिया है। तो देखो आंखों के direction से उसका 90 डिग्री लेफ्ट टर्न ये होगा, देखो ये वाला 90 डिग्री है, ये नीचे वाला नहीं, क्योंकि आंखों के direction से घूमा है। 90 डिग्री लेफ्ट टर्न से 135 क्या है, और 45 डिग्री ज्यादा, इसका मतलब वो यहां से और 45 डिग्री ज्यादा मुड़ेगा। अब ये पूरा एंगल जो है ये उसका हो गया 135 degree left turn. Clear all of you? अब इससे बढ़िया तरीके से तो और कोई नहीं समझा सकता, now I am sure about it, ठीक है। तो हमेशा याद रखो बंदा जहां भी जैसा भी खड़ा हो हमेशा क्या करना, उसके आंखों का लाइन बना लेना, क्योंकि उसके आंखें उसके चेहरे जिस direction में देखते हैं ना उसी से ही उसका टर्निंग पॉइंट रहता है, ठीक है। सो एक क्वेश्चन इस पे चलिए बना लेते हैं, ओके, ताकि आप लोगों का डाउट जो है वो क्लियर हो। सो क्वेश्चन आप लोगों के सामने बोर्ड पे है, आप सब लोगों का आई थिंक विजिबल है अच्छे से। क्वेश्चन आपको बोल रहा है a person was facing east, ठीक है, तो बंदे का चेहरा किस direction में था, east. As you all know ये होता है आप लोगों का ईस्ट, और ये वाला साइड हम ऑलरेडी एग्जाम्पल में समझा चुके हैं। He goes 5 kilometre in that direction, ठीक है, तो वो उसी पर्टिकुलर direction में कितना गया, 5 किलोमीटर। अब याद रखो बंदे का पे-, चेहरा कहाँ पे था, ईस्ट, मतलब उसका आंखों का लाइन ड्रॉ हो गया, ठीक है। फिर उसके बाद बोला then he turns up 45 degree towards his left, okay. अब आंखों के direction से लेफ्ट, देखो अगर यहां जाता तो ये उसका क्या होता, 90 डिग्री लेफ्ट होता, ये वाला direction उसका 90 डिग्री लेफ्ट होता, पर वो गया है सिर्फ 45 डिग्री लेफ्ट में, तो सिर्फ 45 डिग्री लेफ्ट मतलब उससे कम जाना है। तो अब ये हो गया, ये वाला एंगल जो है ये हो जाएगा उसका 45 डिग्री लेफ्ट में जाना, ओके। और 45 डिग्री लेफ्ट में जाके, ओके, ये वाला direction काट देते हैं हम, ठीक है, तो 45 डिग्री लेफ्ट में जाके वो कितना गया है, 7 किलोमीटर गया है, ओके। सो अब आपको पूछ रहा है in which direction he is facing. अब देखो अगर ये वाला कोना जानने के लिए दिक्कत हो रहा हो तो आप यहाँ पे भी direction प्लेन ड्रॉ कर दो, ठीक है, तो आपको कोई एरर नहीं होगा। ये कोने में देख रहा है, ये वाला नॉर्थ होता है, ये वाला ईस्ट होता है, तो ये कोने वाला क्या हो जाएगा, अभी वो बंदा जो है वो नॉर्थ ईस्ट में फेस कर रहा है।
ठीक है, सो ये था पहला वाला क्वेश्चन आपके लिए। अब ये क्वेश्चन देखते देखते आप लोगों को ये डाउट अराइज हो जाएगा, मैम अगर सपोज वो बंदा जो है वो एक ऑलरेडी एंगल वाले direction में ही खड़ा है, जाहिर सा बात है ये क्वेश्चन आप लोगों का आना ज़रूरी है, तो वहाँ पे भी वही कॉन्सेप्ट लगाना है कि वो जहाँ भी खड़ा रहे, कोने में है, बीच में है, नॉर्थ में है, ईस्ट में है, साउथ ईस्ट में है, नॉर्थ वेस्ट में है, उसके आँखों का direction ही देखो। दिस इज द बेसिस, ठीक है, ये जो है ये बेसिक है, उसके आँखों का direction ड्रॉ करो, क्योंकि आपको ऑलरेडी पता है कि 90 डिग्री कैसे टर्न करना है। ठीक है, आपको ऑलरेडी पता है कि 90 डिग्री कैसे टर्न करना है, बस आपको दिक्कत कहाँ रहती है, 90 डिग्री का टर्निंग किस direction से आप लेते हो, प्रॉब्लम वही होती है। ठीक है, ओके, सो चलिए एक वैसा वाला क्वेश्चन अब आप लोगों के लिए बना लेते हैं। ओके, सो आपका डाउट अराइज हुआ और आपके डाउट अराइज वाला क्वेश्चन आपके सामने बोर्ड पे भी आ गया। ओके, सो क्वेश्चन देखिए क्या है। क्वेश्चन है a person was facing south east. देखो हम थोड़ा सा शॉर्टकट लगा लिए हैं, एस ई साउथ ईस्ट। ठीक है, सो अब आप लोगों को अच्छे से पता होना चाहिए कि साउथ ईस्ट क्या है। देखो बेस वाला जो प्लेन होता है, this is your north and south and east and west, ये आपके दिमाग में पूरा क्लियरली रहना चाहिए। ओके, नाउ साउथ ईस्ट का मतलब है ऐसे डाउनवर्ड जो कॉर्नर वाला होता है। अब ये बंदा कहाँ है, ऐसे एक जगह में है, इसका मतलब ये उसका आँखों का direction हो गया, ये उसका आँखों का direction है। अब अगर वो बंदा यहाँ से, ठीक है, ये उसका आँखों का direction हो गया, तो अगर ये बंदा फिर यहाँ से कहाँ जाता है, अगर आपको जैसे अभी हम बोले ईस्ट वाले बंदे का अगर आपको पता है कि ईस्ट वाले बंदे का अगर नीचे जाना है तो राइट, ऊपर जाना है तो लेफ्ट, तो यही वाला प्लेन आपको यहाँ पे भी लगाना है कि ये उस बंदे का राइट हो जाएगा और ये इस बंदे का लेफ्ट हो जाएगा। ठीक है, क्योंकि यही वाला बंदा ही तो 45 डिग्री घूम रहा है। तो अगर आपको बोलता है कि अब ये बंदा जो है वो लेफ्ट टर्न लिया है, ठीक है, यहाँ पे साउथ ईस्ट में फेस किया था, बंदा लेफ्ट टर्न लिया है, लेफ्ट टर्न का मतलब आप तुरंत क्या करोगे, 90 degree left turn. सो 90 degree left turn मतलब उसको क्या करोगे, लेफ्ट मतलब अपवर्ड, तो उसको अपवर्ड ऐसे घुमा दोगे, ये हो गया उसका 90 डिग्री। ठीक है, ये हो गया उसका 90 डिग्री। बट अब हमको क्या बोला हुआ है कि वो इस direction में, ठीक है, ये जो था साउथ ईस्ट वाला, इस direction में 4 मीटर गया है। क्लियर, 45 डिग्री टुवर्ड्स हिज राइट। अब हम 45 डिग्री को ओमिट करते हैं और ये बोलते हैं कि वो अपने राइट में गया है। तो देखो राउट राइट मतलब क्या है, डाउनवर्ड, इसका मतलब उसका राइट जो है वो ये वाला हो जाएगा राइट। ठीक है, नाउ ये एंगल जो है ये हो गया 90 डिग्री और वो कहाँ पे गया है, राइट गया है 90 डिग्री, क्योंकि उसका फेस direction से घुमाना है। याद रखो ये नहीं है, फेस direction से जो घुमा है, ठीक है, वो 90 डिग्री जाके कितना गया है, राइट में जाके 3 मीटर गया है। बट क्वेश्चन में बोला है 45 डिग्री उसको घुमाना है, उसको 90 डिग्री नहीं घुमाना है। तो याद रखो आपको यहाँ क्लियरली विजिबल है, यहाँ से 45 डिग्री में कौन सा direction बैठा हुआ है, यहाँ से 45 डिग्री में आप लोगों का साउथ का direction ही बैठा हुआ है। ये आपको ऑलरेडी प्लेन में ही दिख जाएगा अगर आप अच्छे से देखोगे तो। जाहिर सा बात है, तो यहाँ से उसको कहाँ घुमा लेना है, सीधा नीचे की तरफ घुमाना है। तो ये उसके चेहरे के direction से, चेहरे के direction से 45 डिग्री में क्या हो गया उसका, राइट टर्न हो गया और यहाँ वो गया है तीन मीटर। समझ आया? अच्छे से क्लियर हो? देखो ये जो एंगल का जो खेल है, अगर एक सिंगल जगह से ही टर्निंग बोला है, एक सिंगल, जैसे कि हम यहाँ पे क्या बोले, साउथ ईस्ट से 45 डिग्री राइट, तो आपको ये पता होना है साइड साउथ ईस्ट से राइट मतलब यहाँ घूमना है, क्लॉकवाइज घूमना है। क्लॉकवाइज जब आप घूमोगे तो 45 डिग्री में साउथ ही दिख रहा है। विदाउट एनी ड्राइंग आप वहां से आराम से कर सकते हो। बट अगर आपको बोल रहा है फिर इसके बाद वो कोई टर्न लिया है तो जाहिर सी बात है वहां थोड़ा बहुत ड्राइंग करना पड़ेगा, या फिर अगर आपको डिस्टेंस मांगा हुआ है तो शायद आपको वहां पे थोड़ा बहुत ड्राइंग वाला वर्क करना पड़ेगा। बट अगर सिर्फ एंगल ही रोटेट वो कर रहा है और anglerotation में आपको फाइनल direction ही बताना है तो इसके लिए बेसिक वाला प्लेन एनफ है, ठीक है। ओके, सो बेसिक प्लेन से अगर आप इस चीज़ में अच्छे से थॉरो हो जाओगे तो आपको ऑलरेडी पता चल जाएगा कि without drawing this kind of things आप ये बेसिक डायग्राम से ही आराम से कर लोगे, क्योंकि 45 डिग्री 90 डिग्री में ही तो ये लोग आपस में डिस्ट्रीब्यूटेड है, ठीक है। सो आई होप आज का जो वीडियो है ये आप लोगों को अच्छे से समझ आया। अब इसके बाद आप कुछ क्वेश्चंस इस पे बनाना ज़रूर, और अगर कोई डाउट आता है तो आप हमको बिंदास कमेंट पे पूछ सकते हो, ठीक है। हम एफबी पे अवेलेबल है, इंस्टा पे है, हम ट्विटर पे है, हम टेलीग्राम पे है, आप कहीं पे भी पूछो, कुछ नहीं तो वही यूट्यूब पे कमेंट सेक्शन में भी पूछ लो, ठीक है। थोड़ा बीच में ब्रेक हो गया था, अब से आप लोगों का वही एनटीपीसी का जो वीडियो है वो जारी रहेगा। थोड़ा सा इन्फॉर्मेशन आपको देना है, जबकि आपका chsl का एग्जाम आ रहा है तो हम chsl के लिए जो पूरा फंडामेंटल प्रीवियस ईयर क्वेश्चन के साथ फंडामेंटल बैच शुरू कर रहे हैं। आप में से जो भी ज्वाइन होना चाहे हमको ज़रूर बता दीजिएगा। उसमें रहेगा आप लोगों का तीन दिन का reasoning का क्लास, ओके, वीकली थ्री डेज का reasoning का क्लास रहेगा। वन डे रहेगा जहां पे हम प्रीवियस ईयर के जीएस के क्वेश्चन या फिर करंट अफेयर जो आपका रनिंग करंट अफेयर है वो हम डिस्कशन करवाएंगे। Okay, thank you so much, tata bye bye, अपना ख्याल रखना और एग्जाम के लिए पूरा फुल्ली प्रिपेयर्ड रहना। Okay, thank you.